हेलो गाइस, कैसे हो आप? I hope कि आप लोग ठीक होंगे। आज के इस वीडियो में आपका भाई आपकी बहुत बड़ी Problemsolve करने वाला है, इसलिए आप ध्यान से वीडियो देखना और मन लगाकर वीडियो देखना। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे ऑटोमेटिकली chrome browser opening problem को सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों, जब भी आप अपने मोबाइल में इंटरनेट को यूज़ करते हो तो ऑटोमेटिकली chrome browser ओपन हो जाता है। दोस्तों, जब भी आप व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब जैसे एप्लीकेशन को यूज़ करते हो तो ऑटोमेटिकली अचानक से क्रोम ब्राउज़र ओपन हो जाता है और किसी वायरस को हटाने के पॉपअप आने लगते हैं। ये काफ़ी बड़ी समस्या है 2021 में। तो आज मैं आपको इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दूंगा। अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देख रहे हो ना, तो आपके फ़ोन में कभी भी ये गंदे एसएमएस और गूगल के ऑटोमेटिकली क्रोम ब्राउज़र ओपन हो जाता है, ये सब समस्या कभी नहीं होगी। तो ध्यान से वीडियो देखना है। और गाइस, आपका भाई आपकी Problemsolve कर रहा है तो यार एक लाइक तो बनता है। तो कर क्या रहे हो, जल्दी से वीडियो को लाइक करो। नीचे आपको लाइक बटन दिख रहा है। हमें एक दिन में, एक दिन में नहीं गाइस, हमें दो दिन में 50 लाइक कंप्लीट करना है। तो जल्दी से अपने भाई को सपोर्ट करो, लाइक करो। और हाँ, अगर आप चाहते हो कि आपके सभी प्रॉब्लम को सॉल्यूशन इस इस चैनल पे मिलते रहे तो आप सिंपली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपने भाई को प्यार दे सकते हो। आपको नीचे सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सिलेक्ट करना है। इससे हमें आपका प्यार मिल पाएगा, आपका सपोर्ट मिल पाएगा और आने वाले वीडियो आप सबसे पहले देख पाओगे। तो गाइस, चलिए हम करते हैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व। टन टन। दोस्तों, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। आपको याद रहे कि क्रोम ब्राउज़र आपका अपडेट होना चाहिए। अगर आपका अपडेट नहीं है तो सिंपली आपको अपडेट कर लेना है जल्दी से। तो जैसे आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन करोगे, यहाँ पे एक अपडेट का ऑप्शन आता है, रेड रेड कलर का एरो दिख रहा है आपको। तो सिंपली आप जैसे इस एरो पे क्लिक करोगे तो आपके सामने आता है क्रोम अपडेट का ऑप्शन। तो गाइस, आपको सिंपली कर लेना है क्रोम ब्राउज़र को अपडेट। तो चलिए जल्दी से मैं भी कर लेता हूँ एक मिनट के अंदर। तो हम यहाँ से करते हैं इस एरो पे क्लिक और यहाँ पे आपके सामने आया है अपडेट क्रोम का ऑप्शन। तो आपको इस पे क्लिक करना है। यहाँ से आप प्ले स्टोर पे आपको क्लिक करके आपको अपडेट कर लेना है। बहुत ही आसान होता है अपडेट करना। जैसे आप किसी ऐप को इंस्टॉल करते हो वैसे ही अपडेट करना होता है। तो गाइस, अपडेट करने के बाद यहाँ पे आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली हमें इस थ्री डॉट के ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे जाना है हमें सेटिंग के ऑप्शन पे। तो गाइस, यहाँ से हम चलते हैं सेटिंग के ऑप्शन पे। तो गाइस, सेटिंग के ऑप्शन में जाने के बाद आपके सामने काफ़ी सारे न्यू ऑप्शन आ जाते हैं। इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो आपको जाना है सिंपली प्राइवेसी के ऑप्शन में। आपको ध्यान से आपको प्राइवेसी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ से मैं चलता हूँ प्राइवेसी पर। आपको याद रहेगा इस जो सेटिंग मैं आपको बताऊँ आपको वही करना है। आप प्राइवेसी में जाओगे, यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे। तो किसी भी ऑप्शन के साथ हमको छेड़छाड़ नहीं करना है। आप नीचे आओगे तो क्लियर ब्राउजिंग डेटा का ऑप्शन आपको मिलेगा। तो सिंपली आपको क्लियर ब्राउजिंग डेटा के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ से क्लिक करोगे, यहाँ पे तीन ऑप्शन आए हैं। हो सकता है कि आपके फ़ोन पे चार या पांच ऑप्शन आए, तो आपको सभी ऑप्शन को टिक कर देना है। टिक करने के बाद यहाँ पे ऊपर आपको एक छोटा सा एरो दिख रहा है, इस एरो पे क्लिक करके आपको ऑल टाइम कर लेना है। ऑल टाइम करने के बाद आपको क्या करना है, नीचे आपको क्लियर डाटा का ऑप्शन दिख रहा है, आपको सिंपल करना है क्लियर डाटा। इससे क्या होगा गाइस, आपके फ़ोन में जितनी भी हैक्स वेबसाइट, जितनी भी फेक वेबसाइट होगी सभी डिलीट हो जाएगी और आपके मोबाइल में पॉपअप आना बंद हो जाएंगे। तो हमें कर, दो बार हमें इसे क्लियर डाटा करना है, तो हम एक बार और करते हैं। तो सिंपली हम जाएंगे क्लियर ब्राउजिंग डेटा पे और हम कर देंगे इसको क्लियर। टन टन है। तो गाइस नेट बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है, वी आई की सिम मैं यूज़ कर रहा हूँ, नेटवर्क प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा है हमारे यहाँ। तो गाइस मैंने दो बार कर दिया। अब आपको सेकंड स्टेप में क्या करना है, आपको वापस जाना है क्लियर ब्राउजिंग डेटा में और इसमें जाने के बाद आपको यहाँ पे एडवांस के ऑप्शन में आना है। एडवांस के ऑप्शन में आने के बाद आपको सभी ऑप्शन को टिक करना है, तो मैं भी जल्दी से टिक कर लेता हूँ। तो सभी ऑप्शन को टिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। आपको यहाँ पे एक छोटा सा एरो है, इसको भी आपको ऑल टाइम करना है। ऑल टाइम करने के बाद क्लियर डाटा करना है। आपको ऐसा दो बार करना है, मतलब दोनों ऑप्शन को दो दो बार आपको क्लियर डाटा करना है। गाइस ऐसा करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और आप जब भी क्रोम ब्राउज़र को यूज़ करो तो उसके बाद आप ऐसा कर लिया करो। इससे क्या है कि जो भी फेक वेबसाइट और एपी के फाइल्स होती है ना, वो सब डिलीट हो जाती है। तो गाइस ये हो गए हमारे दो स्टेप। अब हम आते हैं थर्ड स्टेप में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो गाइस आपको इसके लिए करना क्या है, आपको जाना है थ्री डॉट पे। थ्री डॉट में जाने के बाद सिंपली सेट हिस्ट्री में जाना है। नहीं गाइस, आपको हिस्ट्री में जाना है। हिस्ट्री में जाने के बाद यहाँ पे आपको क्लियर ब्राउजिंग डेटा का ऑप्शन आएगा, तो आपको सिंपली क्लियर ब्राउजिंग डेटा पे क्लिक कर देना है। मेरे सामने कोई भी हिस्ट्री नहीं है क्योंकि मैंने अपडेट किया है अभी अभी। हो सकता है कि आपके फ़ोन में एक या दो हिस्ट्री हो, तो आपको उनको क्लियर डेटा कर देना है। तो गाइस मेरे फ़ोन में नहीं है तो कोई बात नहीं है, हम करते हैं अपनी fourth set, fourth step follow, ठीक है। तो इसके लिए हमें आना है बैक और सिंपली थ्री डॉट के ऑप्शन पे जाना है हमें। थ्री डॉट के ऑप्शन पे जाने के बाद सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको साइट सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, तो हमें जाना है साइट सेटिंग के ऑप्शन में। और गाइस यहाँ पे आपके सामने कुकीज़ का ऑप्शन आएगा, तो कुकीज़ पर आपको क्लिक करके इसको ब्लॉक कर देना है। आपको ये इनेबल है, इसको हमें डिसेबल कर देना है। इतना सब करने के बाद हमें बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर एक ऑल साइट का ऑप्शन है, हमें सिंपली इसमें क्लिक करना है। आपके सामने जितनी भी साइट हैं आपको सभी को क्लियर एंड रीसेट करना है। तो सिंपली यहाँ पर मेरे पास दो वेबसाइट है, तो सिंपली मैं सेकंड वाली साइट पे क्लिक करता हूँ और इसको करता हूँ क्लियर एंड रीसेट। ऐसा करने से क्या होगा गाइस, आपके फ़ोन में जितने भी वायरस वाली साइट्स वेबसाइट हैं सभी डिलीट हो जाएंगे। तो आपको एक एक करके सभी साइट्स को ओपन करना है। मैंने अभी फ़ोन अपडेट किया था, अपने क्रोम ब्राउज़र को अपडेट किया था, इसीलिए मेरे पास दो ही साइट हैं। तो गाइस इतना करने के बाद भी अगर आपकी Problemsolve नहीं होती तो मैं आपको एक आखिरी सेटिंग बताने वाला हूँ जो बहुत ही अच्छी और अमेजिंग होने वाली है। तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको क्रोम ब्राउज़र में कुछ समय के लिए होल्ड टैप करना है। तो दो से पाँच सेकंड के लिए आप अगर क्रोम ब्राउज़र में टैप करोगे तो आपके पास एक ऐप इन्फो का ऑप्शन आ जाएगा। तो सिंपली हमें चलना है ऐप इन्फो के ऑप्शन में और इतना करने के बाद आपको एक स्टोरेज का ऑप्शन दिख जाएगा, हमें जाना है स्टोरेज के ऑप्शन पे। अब यहाँ पे हमें करना है क्लियर चेस, दो ऑप्शन आते हैं तो क्लियर चेस करना है और मैनेज स्पेस पे जाके हमें करना है क्लियर ऑल डाटा। तो गाइस इतना करने के बाद हम दो बार करेंगे क्लियर ऑल डाटा।
इतना करने के बाद क्या है, हमारी Problemsolve हो जाएगी। दोस्तों ये वाली सेटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा अच्छी है, इसलिए आप ध्यान से फॉलो करना। मैंने जैसा बताया है वैसा आप करना। अगर आप इस तरह से सेटिंग करते हो तो आपके फ़ोन से 100% Problemsolve हो जाएगी और ऑटोमेटिकली क्रोम ब्राउज़र ओपन नहीं होगा, किसी भी वायरस के नोटिफिकेशन नहीं आएंगे आपके पास और बिल्कुल अच्छा फ़ोन चलने लगेगा। आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होगे, आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। तो गाइस उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो यार करना क्या है, हमें वीडियो को लाइक करना है। बहुत ही आसान होता है लाइक करना। नीचे आपको लाइक बटन दिख रहा है, सिंपली वीडियो को लाइक करके अपने भाई को प्यार दो और यार प्लीज़ यार सपोर्ट भी कर देना। नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, आप जैसे ही सब्सक्राइब करोगे तो गाइस बाजू में एक घंटी आ जाती है, उस घंटी को आपको ऑल पे सिलेक्ट करना है। जैसे ही आप ऑल पे सिलेक्ट करोगे तो इससे आपका सपोर्ट मिल जाएगा, हमें आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल पाएगी और जब भी मैं कोई नई वीडियो यूट्यूब में डालूंगा तो उस वीडियो को सबसे पहले आप देख पाओगे। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, good bye, good night, जय हिंद, वंदे मातरम। गुड नाइट मैंने इसलिए बोला क्योंकि मैं रात में ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। ओके गाइस, तो टाटा, और क्या बोलूँ, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, भाई को प्यार करो। बाय बाय, टन टन।